हेलो दोस्तों, मैं कन्हैया स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Hinglish Gyan पे, जहां पे आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी से आने वाली प्रत्येक इन्फॉर्मेशन अप टू डेट मिलती रहती है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम एक पब्लिक नोटिस के साथ आए हैं जो कि हाल फिलहाल में ही जारी हुआ है NTA की तरफ से, और इस नोटिस को आप दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये नोटिस आपके जो DU PG CUET exam होने वाले हैं उसके रिगार्डिंग है कि आपकी जो रजिस्ट्रेशन डेट है वो स्टार्ट हो चुकी है। आप अपने आप को दिल्ली यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे पीजी कोर्सेज़ के लिए रजिस्टर कर सकते हैं। और जैसा कि आपका जो बीएड का कोर्स होता है वो भी आपका पीजी के अंदर अंदर ही आता है, तो आप अपने बीएड एग्ज़ाम के लिए, एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है वो कर सकते हैं। बाकी दिल्ली यूनिवर्सिटी के अंदर जितने भी पीजी के कोर्सेज आते हैं उसके लिए भी आप अपने रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। तो इस नोटिस को मैं आपको थोड़ा सा डिटेल में समझा देता हूँ कि क्या क्या है इसमें। तो जैसा कि देख सकते हैं कि ये जो नोटिस है वो आपका 26 दिसंबर 2023 को रिलीज़ किया गया है। It means कल ही आपका ये रिलीज़ हुआ है और ये नोटिस मैं आपके सामने रख रहा हूँ आज। तो इसमें ये देख सकते हैं, नीचे आएंगे आप तो यहाँ पे साफ साफ ये क्लियरली मेंशन कर रखा है हर एक चीज़ कि जो आपके online submission of application form through website, ये जो है ये वेबसाइट नीचे दे रखी है, इसके थ्रू आप जाएंगे तो आपको ये नोटिस भी दिख जाएगा और वहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो भी आपको मिल जाएगा। बाकी मैं आपको सेपरेटली एक वीडियो बना के दिखाऊंगा कि किस तरह से आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आप डीयू में पीजी कोर्स के लिए किसी भी एंट्रेंस एग्जाम के लिए रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आपका जो प्रोसीजर रहने वाला है वो सेम रहने वाला है। बाकी इसके अलावा डीयू बीएड का जो भी सिलेबस रहने वाला है हर एक पेडागोजी वाइज वो भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। और बुलेटिन के थ्रू जितनी भी इंफॉर्मेशन, मैंडेटरी इंफॉर्मेशन होगी, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन होगी, वो आप सब तक पहुंचाते रहूँगा। बाकी आप चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करके रखें ताकि आपको एक भी वीडियो मिस आउट ना हो और सारी इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचती रहे। तो देखिए यहाँ पे जैसे कि जो आपके ऑनलाइन सबमिशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं 26 दिसंबर 2020 से 24 जनवरी 2024 तक। तो ये आपका जो रजिस्ट्रेशन चलने वाला है वो 26 दिसंबर से आने वाली 24 जनवरी तक ग्यारह बजकर पचास मिनट तक रजिस्ट्रेशन चलेंगे। उसके बाद जो लास्ट आपको फ़ीस अपनी सबमिट करनी है वो 25 जनवरी 2024 तक ग्यारह पचास तक कर देनी है। उसके बाद आपकी कोई फ़ीस सबमिट नहीं होगी। और बाई चांस अगर आप फ़ीस सबमिट करने में <clears throat> आ, किसी तरह से मिस हो जाते हैं तो आपका जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो रद्द कर दिया जाएगा, आपको रजिस्टर पर्सन नहीं समझा जाएगा, मीन्स आपका एग्ज़ाम फिर नहीं होगा। सो मेक श्योर that अगर आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है तो आप फ़ी भी पेमेंट कर दे लगे हाथ। फिर उसके बाद अगर बाई चांस आपने किसी प्रकार से अपनी रजिस्ट्रेशन फॉर्म में कोई गलती कर दी है तो वो आपका 27 जनवरी 2024 से 2 29 जनवरी तक आपकी विंडो ओपन रहेगी करेक्शन की, उसमें आप अपना फॉर्म करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। बाकी फिर एडवांस सिटी इंटीमेशन, जैसा कि आपको एक नोटिस दिया जाता है कि आपका जो एग्ज़ाम होगा वो किस शहर में होने वाला है, कहाँ पे होने वाला है, वो आपका जो इंटीमेशन है वो आपको 4 मार्च 2024 तक मिल जाएगा आपके ईमेल पे, जो भी आपका रजिस्टर्ड ईमेल होगा उसमें। फिर उसके अलावा फिर जो आपका एडमिट कार्ड आएगा वो 7 मार्च 2024 को आपको मिल जाएगा। और ये जो एडमिट कार्ड है वो आपके एग्ज़ाम डेट के वाइज मिलेंगे, लाइक एग्ज़ाम डेट से 1-2 दिन पहले या फिर एक हफ्ते पहले तक आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाते हैं। तो वो आपको अपने ईमेल पे और एसएमएस के थ्रू आपको नोटिफाई कर दिया जाता है एनटीए की तरफ से, ठीक है। इसके अलावा फिर जब आपका एडमिट कार्ड मिल जाएगा, आपकी जो डेट ऑफ एग्जामिनेशन है वो आपकी 11 मार्च से लेकर 18 मार्च तक होगी। 3 शिफ्ट में होंगे ये एग्ज़ाम, जैसे कि नीचे वाली शिफ्ट दिखा रखा है कि जो आपका एग्ज़ाम है वो 3 शिफ्ट में होगा और टोटल 3 शिफ्ट्स होंगी, 1 आवर 45 मिनट्स का एग्ज़ाम होगा जिसमें आपको 105 मिनट होंगे और जो आपके क्वेश्चन होंगे वो कंप्लीट आपको इस टाइम ड्यूरेशन में करने होंगे। बाकी जो आंसर की आएगी, लाइक आपका एग्ज़ाम हो गया उसके बाद आंसर की आती है, तो 4 अप्रैल 2024 तक आप अपनी आंसर की को चैलेंज कर पाएंगे कि अगर आपको लगता है कि आपका आंसर सही है और आंसर जो की आई है उसमें गलत दे रखा है तो आप अपने आंसर को चैलेंज कर सकते हैं। तो उसका भी एक अलग फॉर्मेट होता है चैलेंज करने का और आपको एक फ़ी भी पेमेंट करनी पड़ती है, तो वो आप चैलेंज अपनी आंसर की को कर पाएंगे। फिर टाइमिंग ऑफ एग्जामिनेशन मैंने जैसा बता दिया आपको, जो भी आपका एडमिट कार्ड आएगा उसमें आपका टाइमिंग मेंशन रहेगा कि कौन सी शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम है, कितने बजे से कितने बजे तक आपका एग्ज़ाम रहेगा और कहाँ आपका सेंटर पड़ा है, वो सारी इन्फॉर्मेशन उसमें दी होगी। बाकी यहाँ पे अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए होगी तो आप या तो ये एनटीए की वेबसाइट है उसके थ्रू जा सकते हैं, या फिर ये दिल्ली यूनिवर्सिटी की अपनी पीजी की वेबसाइट है, इसके थ्रू आप कोई सा भी नोटिस जाके देख सकते हैं जो भी दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरफ से आया होगा। बाकी फॉर मोर इन्फॉर्मेशन आप हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। और ये जो जितने भी पीडीएफ्स होंगे इसके रिगार्डिंग वो मैं आपको अपने टेलीग्राम पे ज़रूर प्रोवाइड कर दूंगा। बाकी इन सभी चीज़ों का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहाँ से हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी ये जो दिल्ली यूनिवर्सिटी की लिंक्स हैं, एनटीए की लिंक्स है, वहाँ भी नीचे डिस्क्रिप्शन से सीधा वेबसाइट पे जा सकते हैं। बाकी मेक श्योर अगर आपको रजिस्ट्रेशन करना नहीं आ रहा है तो आप थोड़ा सा वेट करें, मैं आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की पूरी एक वीडियो बना के दूंगा, तो उसके थ्रू आप जाएं और किसी भी प्रकार की कोई गलती ना करें, क्योंकि गलती करने के बाद फिर आप पेमेंट कर देते हैं तो आपको फिर एक रिग्रेट रहता है कि अब करेक्शन विंडो कब खुलेगी, फिर मैं करेक्शन करूँगी। कई बच्चे होते हैं भूल भी जाते हैं तो उनका करेक्शन नहीं भी हो पाता है, तो इस तरह से फिर आगे चलकर एडमिशन में भी काफ़ी फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो make sure you are not making any mistakes in your registration form and following all the instructions which are given in the इंफॉर्मेशन बुलेटिन, और मैं आपको इन्फॉर्मेशन बुलेटिन भी दिखाऊंगा कि उसमें क्या क्या चीज़ें मेंशन करी हुई है और क्या किस तरह से आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो यही था अपडेट जो कि अभी NTA और दिल्ली यूनिवर्सिटी की तरफ से उनकी वेबसाइट पे दिया गया है। बाकी कोई भी अपडेट आती है तो मैं आपको ज़रूर से नोटिफाई करूंगा। So make sure you are subscribing our channel and for becoming our member on the channel. Thank you so much guys, have a good day. Let's start preparation and I'll be starting the preparation videos as well on my YouTube channel, so just become a part of us. Thank you so much guys, have a good day.